नमस्कार दोस्तों, आज 31 अगस्त है और हम आज बहुत अच्छी एक RTI आई है हमारे पास। कल इसका जवाब आया था। हमने पूछा था 8 अगस्त 2022 को, whether any prior NOC required, क्या नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट चाहिए। देखिए ना, हर बंदा कहता है कि मेरे को NOC चाहिए, इंडिविजुअल चाहिए, स्टेट से चाहिए, CMO से चाहिए, फलानी जगह से चाहिए। तो हमने कोशिश की तो सेंट्रल गवर्नमेंट, हमें मालूम है कि जो health is a state subject, तो हमने पूछा कि प्रायर NOC चाहिए, no objection certificate adult education के लिए, क्योंकि हमने देखा है कि तकरीबन 50 प्लस होते हैं जो ये लोग कोर्स करते हैं, 50 प्लस ज़्यादा कर मैंने देखा है 80% लोग। क्या NOC चाहिए एडल्ट एजुकेशन के लिए? कौन सी एडल्ट एजुकेशन? CMSED यानी community medical services essential drugs, BEMS certification, electropathy, rural health paramedic जिसको RHPM या RHP भी बोलते हैं, rural health paramedic, first aid specialist AD, front line health worker. क्या ये जो कोर्सेज हैं उन स्किल इन्हांसमेंट के तौर पे सर्टिफिकेशन के, अगर कोई नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन चलाना चाहे, क्योंकि ये ज़्यादातर स्टूडेंट 50 प्लस होते हैं, क्या उसकी कोई prior NOC no objection certificate चाहिए? तो हमें जो जवाब आया 17 अगस्त को, 18/8 को ये दिया था, 17/8, तो ये आया Ministry of Health Government of India Z20015, Ministry of Health का, और इसमें लिखा है, मैं इसको अंडरलाइन कर रहा हूँ, and to say that information sought is not available with medical education policy section. तो मेडिकल एजुकेशन पॉलिसी सेक्शन के पास इसका कोई जवाब नहीं है। इंफॉर्मेशन ये आई, ये आप देख सकते हैं। उन्होंने आगे इसको ट्रांसफ़र किया, किसको ट्रांसफ़र किया? NHM section 1 and CPIO AHS section. Allied health section को AHS कहते हैं। CPIO का मतलब central public information commission, NHM national health mission होगा जितना मैं अंदाज़ा लगाता हूँ। तो ये उन्होंने आगे ट्रांसफ़र कर दिया। तो जो ट्रांसफ़र हुआ, मैं क्वेश्चन फिर दिखा देता हूँ आपको। ये क्वेश्चन क्वेरी में पूछे गए थे, ये देख सकते हैं आप।
तो अलाइड हेल्थ सेक्शन में जो हमारे पास जवाब आया है तो उसमें बहुत अच्छा, मैं क्योंकि इस वक्त मेरे हाथ में से वो ये रही, वो जवाब ये आया है, वो चौंकाने वाला है। अलाइड हेल्थ सेक्शन वाला 25 अगस्त 2022 को ये जारी हुई है चिट्ठी। उन्होंने लिखा है कि MEP section की द्वारा जो medical education policy section of से जो ट्रांसफ़र हुई है उन्हें लेटर, तो जो मेंशन्ड कोर्सेज हैं जो मैंने मांगे in RTI are not covered in the schedule of National Commission for Allied Health Care Profession. इससे एक बहुत चौंकाने वाली चीज सामने आई है, ये आप देख सकते हैं। अब इसका मतलब देखिए, बहुत सारी वीडियो, बहुत सारे RTI activist, YouTubers, बहुत यंगस्टर भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, उन्होंने डाली है कि CMSED National Commission Allied Health Care Profession Act के अंडर आने वाला है, बड़ी जल्दी आने वाला है। कोई कहता है जी 18 महीने वाला नहीं आएगा, 2 साल वाला आएगा, कोई कहता है जी 3 साल वाला आएगा। आज भरम टूट गया। इस लेटर के मुताबिक CMSED, क्योंकि इससे पहले भी हम पूछ चुके थे मगर इस वक्त क्लियर हो गया, BEMS rural health, paramedic, frontline health worker, first aid specialist AD, ये कवर ही नहीं होते शेड्यूल ऑफ नेशनल कमीशन में। यानी कि वहां जितने भी ऑक्यूपेशन बताए गए हैं, तो हम समझते थे कि CHP community health provider जो है वो वाली सेक्शन शायद CMSED पे लग जाए, मगर आज भी CMSED उस National Commission Allied Health Profession के शेड्यूल में नहीं आता। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है RTI में, हमें एक स्पष्ट तौर पे लिख दिया गया है कि ये उसके कार्य क्षेत्र में, यानी कि जो शेड्यूल बनाया गया है 52 या 51 कोर्सेज का या 56 कोर्सेज का जो भी है, उसमें ये वाली चीज नहीं है। और हमने ये कोर्सेज पूछे थे, rural health provider, CMSED, BEMS, front line health worker, rural health provider तो बोल ही दिया, पैरामेडिक या रूरल हेल्थ प्रोवाइडर कह लीजिए, और फर्स्ट एड स्पेशलिस्ट AD, और ये CMSED हमने पूछा था, तो आपके बिल्कुल सामने स्पष्ट तौर पे क्लियर हो जाता है। अच्छा लगा लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना हमारा चैनल। धन्यवाद।